एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 July 2020 के the Hindu newspaper का एनालिसिस करेंगे। उससे पहले हम दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे और उससे भी पहले हम जो कल क्वेश्चन पूछे थे उनके आंसर्स को देखेंगे, ठीक है। इसकी पीडीएफ आप डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं जहाँ पर इसका लिंक दिया गया है। तो सबसे पहले कल हमने दो क्वेश्चन देखे थे। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 83 था, आपसे पूछा था पेज यानी partnership for action on green economy क्या है। ये UN mechanism to assist countries transition towards greener and more inclusive economies emerged. ये कहाँ पर ये इसका गठन हुआ या कहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन बना था, तो आप यहाँ पर देखेंगे अबाउट पेज के अंदर तो ये बताया गया कि partnership for action on green economy was launched in 2013 as a response to the call of Rio 20। यह क्लियरली मेंशन किया गया है ऑफिशियल वेबसाइट पर यूएन पेज की। बेसिकली 2030 तक जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात कर रहे हैं तब तक हमें इनको स्पो-, ये सपोर्ट करेगा और जो हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है 2016 से बीस, अ, 30 तक उनमें ये काम करेगा। इसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन काम करते हैं, जैसे पार्टनर कंट्री में आप देखेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो था थ्री डी प्रिंटिंग वाज था कि थ्री डी प्रिंटिंग के एप्लीकेशन कहाँ कहाँ है, तो preparation of confectionery item, manufacture of bionic ears, automotive industry, reconstructive surgeries, data processing technology, यानी हर सेक्टर में डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब आज के क्वेश्चन हम देखेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 88 है, momentum for change climate neutral now is an initiative launched by. ये इनिशिएटिव किसने लॉन्च किया था? Momentum for change climate neutral now. तो the intergovernmental panel on climate change IPCC जिसको बोलते हैं, the UNEP secretariat, UNF triple C secretariat, world meteorological organisation, इन चार में से कौन सा सही है? और सेकंड क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन नंबर 90 है, जिसमें बताया गया ये रीजन कभी-कभी न्यूज़ में रहते हैं और कौन सी कंट्री से रिलेशन है। Catalonia Spain, Crimea Hungary, Mindanao Philippines, Oromia Nigeria. तो ये चार यहाँ पर रीजन दिए गए हैं और चार कंट्री से मैच किया गया है। इनमें से कौन-कौन सा पेयर सही मैच कर रहा है वो आप इसमें करेंगे। इसका एक हिंट दे देता हूँ, अगर आपने क्रीमिया पढ़ा हो सेकंड में और क्रीमिया के बारे में इन्फॉर्म हो तब आप दो ऑप्शन ऑटोमेटिकली एलिमिनेट कर सकते हैं, लेकिन आंसर आपको करना है। ये चार के चार रीजन आपको बताने हैं, पहले सही आंसर करना, फिर ये चार के चार रीजन किस किस कंट्री से मैच करते हैं वो भी आप नीचे कमेंट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज के the Hindu newspaper को।
यहाँ पर चाइना और भूटान के रिलेशन के बारे में एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल है। हमें ये क्यों पढ़ना, क्योंकि भूटान हमारा नेबर है और हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजिकली और एक बफर स्टेट की तरह। चाइना ने क्या किया, चाइना ने ईस्टर्न भूटान की बाउंड्री पर क्लेम कर दिया कि ये एक डिस्प्यूट टेरिटरी है और ये कहीं ना कहीं इंडिया, सॉरी चाइना का एक बाउंड्री है और चाइना के अंदर ये अपना क्लेम करता वो। तो उन्होंने क्या किया, आप ये मैप देखेंगे यहाँ पर, स्केटनिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इस रीजन में जो बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश के लेफ्ट साइड पड़ेगा, यहाँ पर क्लेम किया है कि ईस्टर्न रीजन पूरा का पूरा डिस्प्यूटेड है। ठीक है, भूटान और इंडिया की जो बाउंड्री है वो लगभग 699 किलोमीटर है। सबसे पहले बात की गई कि हम इस डिस्प्यूट को थोड़ा समझते हैं। भूटान एंड चाइना के बीच में कोई डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है और ये जो उन्नीस सौ चौरासी और 2016 के बीच में 24 राउंड यानी 24 बार ऐसे भी डिस्प्यूट को सोल्व करने के लिए बात कर चुके हैं। जो मोस्टली बात होती थी वो नॉर्थ और वेस्ट भूटान रीजन पर ही होती थी। ईस्टर्न भूटान कभी भी बातचीत का हिस्सा नहीं था। और स्केटिंग सेंचुरी जो कि बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर पर ये टच करती है, वहाँ पर इनका क्लेम बड़ा चैलेंजिंग है। इसके अलावा जून 2020 में चाइना ने अटेम्प्ट किया था UNDP United Nation Development Programme Green Environment Fund को रोकने के लिए। इस स्केटिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का उन्होंने कहा कि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। देखिए, भूटान के साथ रिलेशन पर या भूटान के साथ बाउंड्री इश्यू क्रिएट करने से चाइना को एक डैमेज भी होगा, क्योंकि भूटान एक लिबरल कंट्री, भूटान कभी भी किसी भी कंट्री के साथ कोई भी वार जैसी सिचुएशन में तो जाती नहीं है, बट इनका सबसे पीसफुल रिलेशन भी है। चाइना अगर एक पीसफुल कंट्री के बाउंड्री को या टेरिटरी को कब्जा करना चाहता है तो शायद ये सबसे भयानक सिचुएशन होने वाली है। तो ग्रीन एनवायरनमेंट फंड का यहाँ पर डिस्कशन किया गया, फैसिलिटी जिसको बोलते हैं, सॉरी फंड भी बोल सकते हैं, फैसिलिटी बोल सकते हैं। तो ये 2012 में आपको मैं इसका बारे में थोड़ा बताता हूँ, ग्रीन एनवायरनमेंट फैसिलिटी है क्या। देखिए, ग्रीन एनवायरनमेंट फैसिलिटी जो है वो उन्नीस सौ बानवे में जब रियो अर्थ समिट हुई थी, रियो ब्राज़ील की एक सिटी है, ये किस लिए हुई थी कि एनवायरनमेंट रिलेटेड प्रॉब्लम्स को रिसोल्व करने के लिए, और कितना फंड दिया गया वो इंपॉर्टेंट नहीं है। बेसिकली काम करता जो मेजर प्रोजेक्ट है जो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करते हैं या उनमें जो इश्यूज उनको रिसोल्व करने के लिए, तो ये 1992 रियो अर्थ समिट के थ्रू जो है वो डेवलप की गई थी।
यहाँ पे नेक्स्ट इसमें डिटेल बताया गया कि क्या-क्या चीज़ें जो है वो डिस्प्यूटेड टेरिटरी इन्होंने क्लेम किया। चाइना के फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा कि ईस्टर्न, सेंट्रल, वेस्टर्न और हर जगह पर इनका डिस्प्यूटेड टेरिटरी है। चाइना और भूटान के बीच में 1984 से 2016 के बीच में लगभग 24 राउंड बातचीत हुई है। यहाँ पर हमने देखा 2017 के अंदर डोकलाम में इशू हुआ था। चुम्बी वैली काफ़ी इंपॉर्टेंट है एक स्ट्रेटेजिकली इस रीजन में। इसके अलावा हमने देखा 2017-18 में तो चाइना की जो ट्रुप्स है वो डोकलाम में आ गई थी और इंडिया और चाइना के ट्रुप्स के बीच में कई दिन तक ये डिस्प्यूट रहा था। इसके अलावा यहाँ पर देखो बातचीत होनी थी भूटान के प्राइम मिनिस्टर और वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर के बीच में, लेकिन यह बातचीत इसलिए नहीं हो पाई क्योंकि 2019 में शेड्यूल नहीं बन पाया और दो, 2020 में हम देख रहे हैं कोरोना वायरस की वजह से वो चीज़ें नहीं हुई। जो भूटान की गवर्नमेंट और एम्बेसी है इंडिया में, उन्होंने कमेंट करने से मना कर दिया कि वो अभी डिप्लोमेटिक कमेंट नहीं कर रहे क्योंकि उनका चाइना के साथ या बीजिंग के साथ कोई डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है। इंडिया जो है वो भी इस पर डायरेक्टली कमेंट नहीं करेगा क्योंकि वो अभी चीज़ों को थोड़ा ऑब्जर्व करेगा क्या है और उसके बाद वो चीज़ों को एनालिसिस करते हुए अपनी ओपिनियन देगा। सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि भारत के लिए चैलेंज है ये, अगर इस तरह की क्लेम करता है, क्योंकि हमारा नॉर्थ ईस्ट जो है उसके लिए भूटान जैसी कंट्री का हमारे साथ रहना या भूटान की बाउंड्री में डिस्प्यूट न होना, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर बात हो रही है डब्ल्यू एच ओ की चीफ साइंटिस्ट जो हैं उन्होंने एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट रिलीज करी है कि जो अभी हम देख रहे हैं कोवैक्सीन एक ड्रग न्यूज़ में आ गई है जिसको भारत बायोटेक ने जो है डेवलप किया है और ये उम्मीद की जा रही है कि 15 अगस्त तक ये उसको लॉन्च कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि किसी भी वैक्सीन को डेवलप करने के लिए मिनिमम सिक्स टू नाइन मंथ्स चाहिए क्योंकि कई फेज़ के ट्रायल्स होते हैं, मिनिमम थ्री फेज़ होते हैं बेसिकली, और इन फेजेस को कवर करने के लिए पर्टिकुलर एक टाइम होना चाहिए कि हम लोग उम्मीद तो करेंगे, ठीक है, प्रैक्टिकल होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, बट आवर एस्टिमेट हमें नहीं लगाना चाहिए कि इससे सारी चीज़ें जो है वो रिसोल्व ही हो जाएंगी, ठीक है, क्योंकि हमें एक ऐसी वैक्सीन अवेलेबल करवानी है जो केवल हाईलाइट ना हो, उसकी एफिशिएंसी हो, वो सेफ्टी हो और एक साइजेबल नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट हो, यानी उसके अंदर कई लोगों को क्लिनिकल ट्रायल के अंदर इन्वॉल्व किया गया हो, ठीक है। इसका डाटा पब्लिकली रिलीज होना चाहिए जिससे इसके अंदर और ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी आए। ये वैक्सीन कई इसलिए ज़्यादा न्यूज़ में है कि आईसीएमआर ने ये कहा कि पहले ये कहा था कि ये 15 अगस्त तक हम लॉन्च कर देंगे, जब उनसे क्वेश्चन पूछा गया कि इतनी जल्दबाजी क्यों है, क्या इससे सेफ्टी का कंसर्न नहीं होगा, तो उन्होंने कहा कि इसका मतलब ये है कि जो अननेसेसरी रेड टेप है उसको रोकना और अपने जो पार्टिसिपेंट है, जितने भी और ज़्यादा पार्टिसिपेंट हैं उनको स्पीड अप करना है और पंद्रह पंद्रह अगस्त तक इसमें लॉन्च करने की बातचीत चल रही है। किसी भी वैक्सीन को लॉन्च करने के लिए और ख़ासकर जो बड़े पेंडेमिक होती है उनमें 12 टू 8 मंथ तक, 18 मंथ तक का समय लग सकता है, क्योंकि वो बड़े रिसर्च, क्योंकि पहली बात तो वायरस को समझ पाना इस इस टाइम भी एक चैलेंज बना हुआ है। वायरस अपना रूप बदल रहा है और उसके अकॉर्डिंग वैक्सीन डेवलप करने में कई सारे फेजेज होंगे, उन्हीं फेजेज को कहीं ना कहीं या तो जल्दबाजी की जा रही है या उनको प्रॉपर ही उसमें नंबर ऐड नहीं किया गया, नंबर इन द सेंस कि ज़्यादा लोग उसमें इन्वॉल्व नहीं की गई। ये कंसर्न है और इसको जल्द से जल्द रिसोल्व करना चाहिए। मैं आपको भूटान का मैप दिखाना चाहता हूँ गूगल के अंदर, जो जिससे आपको थोड़ा हेल्प मिलेगी। ये भूटान है और भूटान के अंदर हम चलेंगे अभी। ये ग्लोब है और ग्लोब के अंदर अगर हम देखें भूटान के लोकेशन को, आप जूम इन करेंगे थोड़ा सा तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटजिकली। आप ये देखेंगे ये इंडिया की बाउंड्री है, लेफ्ट साइड सिक्किम है और राइट साइड जो है वो हमारा प्यारा अरुणाचल प्रदेश। तो इस रीजन में ये क्लेम कर रहे हैं कि यहाँ पर जो सेंचुरी है ये डिस्प्यूटेड है। अगर यहाँ पर इनका क्लेम होता है तो इसका मतलब हमारा जो नॉर्थ ईस्ट है, असम, अरुणाचल प्रदेश, इसके एक सिक्योरिटी कंसर्न जो है वो पैदा हो जाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए भी और सिक्योरिटी कंसर्न से भी और स्ट्रेटजिकली भी। इसके बाद हम पेज नंबर नाइन पर एक इम्पोर्टेंट चीज़ समझेंगे। वो इम्पोर्टेंट क्या है कि पाकिस्तान और चाइना के बीच में 1960 का इक्वेशन क्या था, ये हम क्यों समझेंगे। इसे हमें चाइना की आइडियोलॉजी क्या थी उस टाइम पे उसको थोड़ा समझने में मदद मिलेगी। तो चाइना के कम्युनिस्ट पार्टी के चेयरमैन थे माओ जेडोंग और उस टाइम प्रीमियर थे जाओ इन लाई। 1960 की ये बात हो रही है। तो उन्होंने पाकिस्तान काउंटर पार्ट यानी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर या उनके जो लीडर्स थे उनसे बात करी। क्या उन्होंने चीज़ की वो थोड़ा समझिए और उससे पता चलेगा कि हम लोग किस गलत फहमी में थे, ठीक है। तो इन्होंने कहा माओ जेडोंग ने पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर को कि मैं एक बार हम आर के आर के जो नेहरू थे वो एम्बेसडर थे इंडिया के उस टाइम पे, उन्होंने उनसे बात करी और कहा कि हमारा दुश्मन जो है यूनाइटेड स्टेट्स है और आप हमारे दुश्मन नहीं, यानी भारत को ये कहा चाइना ने। और उन्होंने ऑर्डर किया कि चाइना के जो सोल्जर है, उन्होंने बताया कि वो चाइना के सोल्जर वो भारतीय आर्मी को शूट नहीं करेंगे या भारतीय आर्मी पर अटैक नहीं करेंगे। और लेकिन इसके बाद हमने देखा कि भारत को ये विश्वास हो गया कि ऐसा चीज़ें नहीं होगी, लेकिन हुआ क्या, इसके जस्ट अपोजिट, यानी हमने उनको हिट किया। उन्होंने, हमने अपने प्लान को बदला और भारत बहुत खुश हो गया कि चाइना उन पर अटैक नहीं करेगा, लेकिन वो अटैक किया गया 1962 के अंदर।
इसके बाद उन्होंने बताया कि जितने भी रिच एंड स्ट्रेटेजिकली कंट्री है, यूएस, ब्रिटेन और इंडिया उस टाइम चाइना के लिए, तो इनसे क्या चीज़ चाहिए कि हमें सिक्योर कैसे, बायोकट कैसे कर सकते हैं, हमें खुद के वेपन बनाने पड़ेंगे, खुद के वेपन को रिपेयर करना पड़ेगा। और उसके बाद इन्होंने स्टार्ट किया अपने वेपन्स को डेवलप करना। इसके बाद इन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से बात करी और कंटिन्यू उनके मिनिस्टर से भी उन्होंने बातचीत करी, चाहे वो फॉरेन मिनिस्टर हो और वो, तो उन्होंने कहा कि इंडिया जो है वो इंडिया के साथ अच्छे रिलेशन है, लेकिन इंडिया चाहता है कि तिब्बत उसके हिस्से में आए। और जब तिब्बत को चीन ने अपने हिस्से में मिलाया तो भारत चिंतित हो गया, क्योंकि भारत उसको अपने हिस्से में मिलाना चाहता था। लेकिन सच ये है कि भारत किसी भी टेरिटरी, किसी भी कंट्री के टेरिटरी को मिलाना नहीं चाहता था, बल्कि तिब्बत जो है उसको एक स्वतंत्र स्टेट के रूप में देखता है और देखता रहेगा। क्योंकि हमने देखा, इन्होंने बताया कि 90,000 स्क्वायर किलोमीटर की बाउंड्री जो है वो इंडिया चाहता था, लेकिन इंडिया ने कभी भी इस तरह की इच्छा ना इंडिया की पहले कभी अटैक इंडिया ने किया है और ना ही इंडिया करेगा। तो इसके बाद कश्मीर इश्यूज़ पर बात करी कि दोनों कंट्री, चाहे वो चाइना हो चाहे पाकिस्तान हो, वो कहीं ना कहीं अक्साई चीन को लेकर हो, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को लेकर हो, वो एक सी नीति फॉलो करते हैं और इसमें कंटिन्यू इन्वॉल्वमेंट की तरह वो चीज़ों को देखते हैं। ठीक है, यानी सबसे बड़ी बात क्या है कि इन्होंने कहा कि हम जिस हिसाब से रिलेशन बना रहे थे, इंडिया को लगता था कि भारत और चीन के बीच में कोई इशू नहीं है, लेकिन उन्होंने उसका फ़ायदा उठाया और हमारे जो ट्रस्ट है, हमारे विश्वास को एक तरह दरकिनार करते हुए अपने अपने सेल्फ एक तरीके से चीज़ों को लेकर उन्होंने कब्जा किया हमारे अक्साई चीन पर आज भी। और ये हमारे साथ स्ट्रेटजिकली बहुत बड़ी मिस्टेक है कि हमने एक ब्लाइंडली ट्रस्ट किया गया एक ऐसी कंट्री पर जिस पर कभी भी नहीं करना चाहिए। जिस आ, मैं पंडित जवाहरलाल नेहरू का पर्सनली कोई ओपोनेंट नहीं हूँ, उनसे मुझे कोई इशू नहीं है, लेकिन जो यहाँ पर इन्होंने कमेंट किया है वो आप खुद पढ़िएगा। ये हाईलाइटेड मैंने किया है। ये माओ जेडोंग जो कम्युनिस्ट पार्टी के चेयरपर्सन थे, उन्होंने क्या कहा, ध्यान से सुनिएगा कि हम लोग कई जो टेरिटरी है वो चाहे इंडिया कब्जा करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि भारत के लोग अच्छे हैं लेकिन capitalist like Jawaharlal Nehru are not good. ये उस टाइम की बात है जब जवाहरलाल नेहरू साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर थे और माओ जेडोंग पार्टी के चेयरपर्सन थे। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इस तरह की जो वर्ड यूज़ करे गए हैं उससे एक इंडिकेशन मिलता है कि चाइना हमारा ट्रू फ्रेंड है ही नहीं, ठीक है, जो आपके डायरेक्टली हिट कर रहा है चीज़ों को। तो उन चीज़ों को समझिए और हमें अंडरस्टैंड करना चाहिए था उस टाइम पे। ये शायद स्ट्रेटजिकली हमारी मिस्टेक रही जो हमने बहुत ज़्यादा ब्लाइंडली ट्रस्ट किया इन पे।
इसके बाद N S C N I M के बारे में बात की गई है, nationalist, national socialist council of Nagaland. इन्होंने रेट को रिड्यूस कर दिया, थ्री परसेंट टैक्स इन्होंने इम्पोज किया अभी फाइव टू फाइव से लेकर थ्री। अब ये है क्या, देखिए नागालैंड के अंदर बहुत सारे ऐसे फ्रैक्शन हैं जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, जो बेसिकली क्या करते हैं, अपनी एक पैरेलल गवर्नमेंट चलाते हैं। तो उन्होंने ये टैक्स को रिड्यूस कर दिया। उन्होंने कहा कि पहली बात तो आ, हमारे गवर्नर साहब वहाँ के थे आर एन रवि, उन्होंने एक स्टेटमेंट, एक लेटर लिखा था चीफ मिनिस्टर नेफ्यू रियो को कि ये एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप जो है वो पैरेलल गवर्नमेंट चला रहे हैं और इंडिया की सोवरेनिटी को डैमेज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर बताया गया कि इस तरह के टैक्स, कई तरह के टैक्स वो लेते हैं और 25 परसेंट तक जो है वो टैक्स इम्पोज करते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इस तरह के टैक्सेस यानी गवर्नमेंट के अलावा पैरेलल गवर्नमेंट खड़े करने का राइट किसने दिया, कॉन्स्टिट्यूशनली क्या राइट है इनको? ये ना तो कोई ट्राइबल है, ठीक है, ये एक ऐसा टैक्स इम्पोज कर रहे हैं जिनका इनको ऑथराइज नहीं है। ये ना ट्राइबल कम्युनिटी है, ना ग्राम सभा है, ये कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये एक्सट्रीम ऑर्गेनाइजेशन है जो डिमांड करते हैं कि एक नागालैंड, वृत्तम नागालैंड जो है वो एक अलग कंट्री बने। तो इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन पर सेंट्रल गवर्नमेंट, फोर्सेस और स्टेट गवर्नमेंट को स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाने चाहिए। और इस प्रकार की चीज़ें जो है वो लोगों को भी डैमेज करती है, क्योंकि अगर टैक्स बहुत ज़्यादा इम्पोज किया जाएगा तो ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जाएगा और डेवलपमेंट रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं, खासकर हाईवेज और रेलवेज, वो डेवलप ही नहीं हो पाएंगे ढंग से। इसके बाद दो न्यूज़ है इस पेज पे, पेज नंबर टेन पे। Food grain of tax by state rising sharply. तो अब यहाँ पर न्यूज़ क्या है बेसिकली कि हमारा जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है वहाँ से uh, जो राइस है यानी चावल का जो डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए वो डबल हो गया है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के बाद से जिस हिसाब से स्कीम्स जो लॉन्च की गई थी सेंट्रल मिनिस्ट्री द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, अंत्योदय अन्न योजना जिसके तहत जो है वो राइस दिया जाना चाहिए था और जो चना है वो अवेलेबल करवाना था, तो अब उसको पहले ये जून तक थी लेकिन अब ये बढ़ाकर कर दी गई नवंबर तक, तो इसमें और ज़्यादा इजाफा देखने को मिल सकता है। ये एडिशन है कहीं ना कहीं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 में जो बना था उसी के तहत अब ये इंक्रीज़ किया गया। इसके अलावा जिनके पास वो इस स्कीम में कवर नहीं है उनको भी ये इसके अंदर एक फेयर पर जो है वो प्रोवाइड करवाया जाएगा। माइग्रेंट लेबर के बारे में बात की गई कि उनको पाँच किलो राइस जो है फूड जो है फूड ग्रेन जो है वो अवेलेबल करवाया जाएगा मई जून में। हालांकि स्कीम जो है जो माइग्रेंट वर्कर वर्कर वाली है वो बंद कर दी क्योंकि इसका टारगेट ही अचीव नहीं हुआ और पंद्रह परसेंट के आसपास ही ये चीज़ें हुई है। एफसीआई का जो डाटा है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का, उसके अकॉर्डिंग सिक्सटी परसेंट जो क्वांटिटी है राइस की वो अवेल की गई केवल सेवन स्टेट्स द्वारा, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटका इनके द्वारा, ठीक है। और वीट के अंदर हम जो गेहूं की बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा जो है वो राजस्थान द्वारा, उसके बाद उत्तर प्रदेश द्वारा ये सबसे ज़्यादा अवेल की गई फैसिलिटी। यहाँ पर फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने एक वार्निंग रिलीज करी इंडिया को लेकर कि इंडिया में नेक्स्ट फोर वीक्स के अंदर सबसे बड़ा अटैक हो सकता है लोकोस्ट का। लोकोस्ट मीन जो टिड्डी होती है, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने गवर्नमेंट को कहा है कि आप स्टेप करिए और ज़्यादा किसके लिए, ड्रोन्स का यूज़ करिए, बेल हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर्स का यूज़ करिए, या और जितने भी इसमें मेथड यूज़ कर सकते हैं रोकने के लिए वो कर सकते हैं। राजस्थान सबसे बुरी तरह प्रभावित स्टेट है। इसके अलावा मध्य प्रदेश, पंजाब, गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, हरियाणा और बिहार, ये सारे के सारे स्टेट जो है वो इफेक्टेड हुए हैं इससे। और 26 साल में पहली बार भारत इस प्रकार का जो है वो फेस कर रहा चीज़ें। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ठीक है। इसके अलावा अब जो मिनिस्ट्री है, हेल्थ मिनिस्ट्री, वो क्या बोल रही है कि drugs under review after trial result, यानी जो ड्रग्स है जो कोविड नाइन्टीन पेशेंट को इस टाइम दी जा रही है, जिसमें रेमडेसिविर है, हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन है, लोपिनाविर है, रिटोनाविर है और फेविपियर है, ये बेसिकली अभी यूज़ करी जा रही है। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि ये इनको प्रॉपर मॉनिटर किया जा रहा है, रिव्यू किया जा रहा है और उसके बाद इसमें देखा जा रहा है कि इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। हमने पिछले दिनों देखा कि ये ड्रग जो रेमडेसिविर है इसको यूएस ने तीन महीने बहुत सारा स्टॉक जो उन्होंने खरीद लिया था और अब इसमें रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा है कि मॉडरेट केस में ही यूज़ किया जाए। इंडिया इसको लेकर पर्टिकुलर है कि कहाँ किस ड्रग को यूज़ करना है और कोवैक्सीन एक पॉजिटिव ड्रग्स हो सकती है, हालांकि कुछ कंसर्न है उनको दूर कर लिया जाए तो वो बहुत अच्छी ड्रग्स या दवाई जो है उसमें इंक्लूड हो सकती है। देखिए फॉरेन वाले सेक्शन में कोई खास इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो, और बिजनेस में आज रिव्यू दिया गया है जिसका अगर आप बिजनेस में इंटरेस्टेड है तो आप ज़रूर इसको देखिए, लेकिन एग्जाम पर्सपेक्टिव से यही चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ क्वेश्चन को आप सभी कमेंट करें, क्योंकि क्वेश्चन कमेंट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गलत सही से मत डरिएगा, एफर्ट करिए, गलती करिए, यहाँ पर आपको जितनी गलती करनी करिए ताकि एग्जाम में आपकी गलती होने की पॉसिबिलिटीज़ कम हो जाए। दूसरे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप इसकी पीडीएफ बिल्कुल आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपका description, description plus comment section दोनों में दिया गया है।
इसके अलावा कोई भी आपका सजेशन हो, जैसे आज राजेश साहू भाई, साहू भाई ने एक सजेशन दी थी कि इनके आंसर प्रोवाइड करवाए जाए, तो वो हमने शुरू कर दिए। जो भी सजेशन होगी इंक्लूड करने की पॉसिबिलिटी होगी वो इंक्लूड किए जाएंगे। तो आज के the Hindu newspaper analysis में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा, और पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर करिए और आंसर कमेंट ज़रूर करिएगा। थैंक यू ऑल, जय हिंद।